banka जिला के Rajoun में बुधवार की शाम उस समय हड़कंप मच गया जब Rajoun स्थित कतरिया नदी में एक सत्रह वर्षीय किशोर का शव तैरते हुए मिला। शव मिलने की सूचना मिलते ही मौके पर सैकड़ों लोग इकट्ठा हो गए। मामले की सूचना Rajoun पुलिस को दी गई। किशोर की पहचान की गई तो उसकी पहचान Rajoun बाजार स्थित किफायतपुर गांव निवासी बाबूलाल मंडल के सत्रह वर्षीय पुत्र प्रवीण कुमार के रूप में हुई, जो दिव्यांग है। मृतक के परिजनों को बच्चे के शव मिलने की सूचना के बाद परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों के अनुसार प्रवीण कुमार मंगलवार से लापता था, जिसे परिजन तभी से ढूंढ रहे थे, मगर उसका कोई पता नहीं चल सका था। प्राप्त जानकारी के अनुसार मंगलवार को बिहुला बिसहरी पर्व को लेकर मेला देखने गया था। इसी क्रम में कतरिया नदी में मंजूषा का विसर्जन के दौरान विकलांग प्रवीण कुमार की डूबने से मौत होने की बात बताई जा रही है। मृतक की मां शीला देवी ने बताया कि प्रवीण एक पैर से विकलांग था, जो मंगलवार को बिहुला बिसहरी मेला देखने के लिए घर से निकला था, जिसका शव बुधवार को कतरिया नदी में तैरते हुए मिला। मृतक अपने चार भाइयों में तीसरे नंबर पर था। मृतक अपने पीछे माता पिता सहित तीन भाइयों को छोड़ गया। शव को देखते ही मां शीला देवी छाती पीट पीट कर रोने लगी। इस घटना से पूरे गांव में मातम पसरा हुआ है। इस बाबत Rajoun थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी ने बताया कि उक्त लड़के के शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम हेतु banka भेज दिया गया है। इस संदर्भ में सीओ नीलेश कुमार चौरसिया ने बताया कि आपदा राहत कोष के तहत मृतक के परिजनों को चार लाख रुपए दिया जाएगा। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के डटवाटी गांव में दबंगों के द्वारा वार्ड सदस्य से डेढ़ लाख रुपए की रंगदारी मांगने का मामला सामने आया है। वहीं रंगदारी की रकम नहीं देने पर दबंगों ने तीन युवकों समेत दो युवती को पीटकर जख्मी कर दिया। जख्मी मोहम्मद समीर शेख, मोहम्मद वसीम, मोहम्मद समीर, मी खातून एवं समी खातून का प्राथमिक उपचार स्थानीय रेफरल अस्पताल में किया गया। मामले को लेकर जख्मी मोहम्मद समीर शेख ने बताया कि मेरी मां भीकनपुर पंचायत की वार्ड सदस्य है, जो नल जल योजना के तहत कार्य कर रही है, जिसमें मोहम्मद इंतकाम वार्ड सचिव है। इन्होंने जल नल योजना के तहत किए जा रहे कार्यों में कमीशन के रूप में डेढ़ लाख रुपए की रंगदारी की मांग की है। दिनांक 19 जुलाई को मोहम्मद इंतकाम, मोहम्मद शाहिद राजा, मोहम्मद जाहिद, मोहम्मद जाबिद, मोहम्मद एजाज, मोहम्मद इनाम समेत एक दर्जन लोग दरवाजे पर आकर रंगदारी की रकम मांगने लगे, जिसका विरोध करने पर लाठी डंडे से प्रहार करते हुए सभी को जख्मी कर दिया एवं नल जल योजना के तहत रखे हुए लोहे की पाइप एवं अन्य सामान लूट कर फरार हो गए। मामले की लिखित आवेदन जख्मी ने थाने में देते हुए कार्रवाई की मांग की है। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि आवेदक के द्वारा दिए गए आवेदन पर अनुसंधान किया जा रहा है। banka के Rajoun थाना क्षेत्र अंतर्गत सोमवार को देर संध्या झिकटा निवासी पुष्पा देवी पति दयानंद यादव से छत्तीस हजार रुपये मोटरसाइकिल की डिक्की से उचक्कों द्वारा उड़ा लेने का मामला प्रकाश में आया है। बताते चले कि महिला भारतीय स्टेट बैंक पुनसिया शाखा से पैसे की निकासी कर अपने घर लौट रही थी। इसी क्रम में धौनी स्टेशन रोड के समीप फोटोकॉपी करवाने के चक्कर में उचक्कों ने डिक्की तोड़कर छत्तीस हजार रुपये, passbook, PAN card, Aadhaar card, certificate सहित आवश्यक कागजात को लेकर फरार हो गए। इस संबंध में महिला के द्वारा सोमवार देर संध्या को थाना पहुंचकर आवेदन दिया गया। महिला ने बताया वो काफी गरीबी से धन अर्जित कर कार्य को लेकर रुपये की निकासी की थी। इधर थानाध्यक्ष नीरज तिवारी ने बताया कि मामला सही प्रतीत नहीं हो रहा है।
फिर भी जांच पड़ताल की जा रही है, जबकि इस संदर्भ में पैसा छिनतई के शिकार महिला पुष्पा देवी व पति दयानंद यादव ने बताया कि सोमवार को पुनसिया स्टेट बैंक से छत्तीस हजार रुपये निकाल कर लौट रहे थे। इसी क्रम में धोनी हाट के समीप में बाइक लगाकर एक दुकान पर गए थे। इतने में डिक्की तोड़कर सभी पैसा सहित कागजात लेकर फरार हो गए, जिसकी सूचना मैंने Rajoun पुलिस को दी। इसके बाद मौके पर पुलिस ने पहुंचकर जांच पड़ताल की, जिसके बाद Rajoun थाने में लिखित आवेदन भी दिया गया। एक और Rajoun पुलिस इस मामले को लेकर गलत बता रही है, तो दूसरी ओर छिनतई के शिकार लोगों का कहना है कि बाइक की डिक्की तोड़कर छत्तीस हजार रुपये उड़ा ले गए। banka जिला के Belhar थाना क्षेत्र अंतर्गत बदुआ नदी के बबोनिया घाट पर बुधवार को बालू संवेदक के पेटी कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा डेढ़ महीने से बंद बालू घाट को पुनः चालू करने का ग्रामीणों ने विरोध करते हुए सड़क जाम कर दिया। इसके बाद वहां तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई। वहीं विरोध कर रहे ग्रामीणों द्वारा बताया गया कि ग्रामीणों को डराने के लिए पेटी कॉन्ट्रैक्टर बालू माफिया द्वारा एक गोली फायरिंग किया गया। हालांकि गोली फायरिंग के बाद पुलिस द्वारा पुष्टि नहीं की जा रही है। बालू घाट पर तनाव की स्थिति की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंचकर सड़क जाम खत्म कर स्थिति को नियंत्रण में किया गया। ग्रामीणों ने बताया कि खनन विभाग एवं सरकार के निर्देशानुसार जुलाई, अगस्त एवं सितंबर माह तक नदी से बालू उठाने का प्रावधान नहीं है, जिसके कारण जुलाई माह प्रारंभ होते ही बालू घाट बंद कर दिया गया। लेकिन संवेदक के पेटी कॉन्ट्रैक्टर द्वारा अवैध रूप से बालू का उठाव करने की नीयत से अगस्त माह में ही बालू घाट प्रारंभ करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसका हम सभी ग्रामीण विरोध कर रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि नदी से क्षमता से अधिक घाट से बालू निकाल लेने से नदी काफी गहरी हो गई है, जिससे आसपास के किसानों को सिंचाई करने में काफी परेशानी होती है। वहीं नदी गहरी हो जाने के कारण आसपास के क्षेत्र का जलस्तर भी काफी नीचे चला गया है। वहीं ग्रामीणों ने बताया कि हम लोगों के द्वारा जब अवैध बालू खनन का विरोध किया जाता है तो बालू माफिया के द्वारा ग्रामीणों को तथा उसके पढ़ने वाले बच्चों को झूठे रंगदारी के मुकदमे में फंसा देने की धमकी दी जाती है। ग्रामीणों द्वारा बताया गया कि पेटी कॉन्ट्रैक्टर बालू माफिया पूर्व में भी कई बार बालू घाट पर गोलीबारी की घटना कर चुका है तथा उसकी गोली से ग्रामीण भी घायल हो चुके हैं, जिसके कारण उसके विरुद्ध थाने में कई मामले चल रहे हैं। ग्रामीणों द्वारा बताया गया कि नदी में बालू खत्म हो जाने के कारण नदी के किनारे दोनों के तटबंध का भी बालू चोरी कर इन लोगों के द्वारा बेचा जा रहा है, जिससे तटबंध कमजोर हो गया है। बालू माफिया द्वारा नदी के किनारे ग्रामीण खेल मैदान को भी अतिक्रमण कर ली जाती है, जिससे यहाँ की युवा एवं खिलाड़ी को खेलने तथा आम जनता को घूमने में काफी परेशानी होती है। वहीं इस संबंध में थाना प्रभारी विनोद कुमार ने बताया कि डंप किए गए बालू के लिए संवेदक के द्वारा चालान प्रारंभ करने की बात कही जा रही है, लेकिन ग्रामीणों द्वारा अवैध बालू खनन का विरोध किया गया। मौके पर जाकर दोनों पक्षों को शांत कर दिया गया तथा वहां एक चौकीदार की भी तैनाती कर दी गई है। banka जिला के katoriya थाना क्षेत्र के देवासी गांव के समीप उत्पाद अवर निरीक्षक मनीष कुमार सक्सेना के द्वारा चलाई गई वाहन चेकिंग अभियान के दौरान पिकअप वाहन पर लदी भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद किया गया। मौके से तीन तस्करों को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार तस्कर खगड़िया जिला के पसराहा थाना क्षेत्र के झंझरा गांव निवासी शुभम कुमार, मोहद्दीपुर निवासी Chandan कुमार एवं झंझरा गांव निवासी कुंदन कुमार बताया गया। तस्करों ने बताया कि खगड़िया से धान की भूसी का बोरा लोड कर झारखंड के गिरिडीह चौक पहुंचा, जहां भूसी लदी पिकअप शराब माफियाओं ने ले लिया एवं शराब से लदी पिकअप दे दिया। वहीं बरामद शराब की कीमत करीब तीन लाख बताया गया। पिकअप मालिक शुभम कुमार ने बताया, विपिन कुमार से बीस हजार रुपये पर शराब की खेप का भाड़ा तय हुआ था। उत्पाद अवर निरीक्षक ने बताया कि विपिन कुमार समेत गिरफ्तार युवकों पर उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए कार्रवाई की जा रही है।